Hi guys, my name is Bhavesh और आज यार हम Printer Spooler Problem पढ़ने वाले हैं। पिछली क्लास में हमने प्रोड्यूसर कंज्यूमर प्रॉब्लम पढ़ी थी, ठीक है। आज Printer Spooler Problem के बारे में जानेंगे, तो इससे हमें पता चल जाएगा कि कैसी कैसी Synchronization में प्रॉब्लम्स आती हैं, कैसी कैसी Synchronization में प्रॉब्लम्स आती हैं। फिर उन प्रॉब्लम्स के हम सोल्यूशन निकालेंगे one by one. Let's start. तो देखिए, Printer Spooler Problem क्या होती है। एक स्पूलर डायरेक्टरी होती है हमारे पास, इसको बोलते हैं स्पूलर डायरेक्टरी। और प्रिंटर का काम क्या होता है, इस स्पूलर डायरेक्टरी के अंदर किसी फाइल को सेव करना, किसी फाइल को इसके अंदर डालना, किसी भी तरह की फाइल हो सकती है, इस स्पूलर डायरेक्टरी के अंदर डालना। प्रिंटर का क्या काम है, प्रिंटर का काम है इस स्पूलर डायरेक्टरी के अंदर फाइल को डालना। तो यार इसके लिए हम एक इन वेरिएबल का इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे, इन वेरिएबल। इन वेरिएबल क्या बोलता है कि भैया स्पूलर डायरेक्टरी में किस इंडेक्स पर फाइल को डालना है, स्पूलर डायरेक्टरी में किस इंडेक्स पर फाइल को डालना है। तो ऐसा हमारा इन वेरिएबल बोलेगा, हमें इन वेरिएबल हमें बताता है। तो हमारे पास स्पूलर डायरेक्टरी है और एक इन वेरिएबल है। तो आइए शुरू करते हैं, ठीक है जी। तो प्रिंटर ने इन वेरिएबल मतलब कि इन मान लो अभी के लिए जीरो है, इन अभी मान लीजिए जीरो है, तो प्रिंटर कोई फाइल राइट करेगा, लेट से A B C dot T X T, similarly X dot T X T, और इनसे इनको हम एक से बढ़ाते रहेंगे, इनको एक से बढ़ाते रहेंगे और फाइल को डालते रहेंगे। अब टू हो गया जैसे कि इन, अब डाल देंगे ए डॉट टी एक्स टी। तो ऐसे प्रिंटर का काम क्या है, स्पूलर डायरेक्टरी के अंदर फाइल को ऐड करते रहना, स्पूलर डायरेक्टरी के अंदर फाइल को ऐड करते रहना। आइए इसका प्रोग्राम लिख कर देखते हैं कि माइक्रो प्रोसेसर लेवल पर प्रोग्राम इसका कैसे होगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो इन वेरिएबल को एक रजिस्टर पर स्टोर करना पड़ेगा। Let store in variable on a register, then R I is a register, और उस पर हमने इन वेरिएबल को लाकर स्टोर कर दिया, इन वेरिएबल को लाकर स्टोर कर दिया, ठीक है। अब क्या करेंगे, स्टोर करेंगे स्पूलर डायरेक्टरी में, स्पूलर डायरेक्टरी में रजिस्टर इंडेक्स पर। रजिस्टर में क्या है, इनकी वैल्यू, इनकी वैल्यू स्पूलर डायरेक्टरी का इन, स्पूलर डायरेक्टरी के इन पर क्या स्टोर करेंगे, फाइल का नाम, मतलब फाइल स्टोर करेंगे बेसिकली। फाइल ने मतलब फाइल का नाम या फाइल स्टोर करेंगे, जैसे कि A B C dot T X T. सबसे पहले क्या किया हमने, इन वेरिएबल को रजिस्टर के अंदर स्टोर किया, देन एस डी के इस इंडेक्स पर यानी कि इन वेरिएबल पर हमने फाइल को स्टोर कर दिया। अब क्या करेंगे, इंक्रीमेंट कर देंगे रजिस्टर को, इंक्रीमेंट कर देंगे रजिस्टर को और वापस इन वेरिएबल पर उसे स्टोर कर देंगे, ठीक है जी। तो हमने रजिस्टर की जो वैल्यू थी इंक्रीमेंट करके वापस इन वेरिएबल पर स्टोर कर दी। तो काम कैसे कर रहा है देखो, पहले इन वेरिएबल आया, उस इन वेरिएबल की पोजीशन पर स्पूलर डायरेक्टरी में फाइल को स्टोर किया, फाइल को स्टोर किया, देन उस रजिस्टर की वैल्यू को एक से इंक्रीमेंट किया, वापस इन वेरिएबल पर स्टोर कर दिया। तो जो जैसे कि हमने बात की थी जीरो वन टू एक एक करके इन वेरिएबल इंक्रीज हो रहा है और फाइल स्टोर होती जा रही है। सिमिलरली ये प्रोग्राम काम कर रहा है, सिमिलरली ये प्रोग्राम काम कर रहा है। आइए तो अब इसके अंदर दो प्रोसेसेस चलाते हैं, पी वन और पी टू। तो आपको पता ही है कि अगर किसी प्रॉब्लम को गलत प्रूफ करना है तो हमें क्या करते हैं, हम प्रोसेसेस को प्रियम्प्ट कर कर देखते होते हैं, प्रोसेसेस को प्रियम्प्ट करके देखते होते हैं। अगर किसी भी प्रियम्पशन पर, किसी भी प्रियम्पशन पर हमारा आंसर गलत आता है या फिर कुछ गड़बड़ होती है प्रॉब्लम के अंदर, इसका मतलब वो सॉल्यूशन गलत है, वो सॉल्यूशन गलत है। ठीक है, तो आइए देखते हैं कि गलत है या नहीं है। इसको मैं बोलता हूँ एनालिसिस, इस प्रॉब्लम का एनालिसिस करते हैं। ठीक है, तो कैसे करेंगे? P1 and P2 are the two processes. Suppose करो सबसे पहले P1 run हुई, रेडी क्यू में P1 सबसे पहले थी, P1 run होती है। आइए, P1 ने फर्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट कर दी, यानी कि दिस एग्जीक्यूशन इंस्ट्रक्ट कर दी। इनकी वैल्यू मान लीजिए अभी स्टार्टिंग में टू है, इनकी वैल्यू टू है, हमने अभी लिखी हुई है, इनकी वैल्यू मान लो अभी के लिए टू है, ये फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, इनकी वैल्यू टू है। तो फर्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होने पर क्या हुआ होगा, आर आई के अंदर इनकी वैल्यू स्टोर हो गई, यानी कि आर आई के अंदर क्या पड़ा है अभी, आर आई के अंदर क्या पड़ा है, टू, आर आई पर टू पड़ा है। देन स्पूलर डायरेक्टरी के, स्पूलर डायरेक्टरी के सेकंड इंडेक्स पर जीरो वन टू, एक बार इसको हटा लेते हैं, सेकंड इंडेक्स पर, सेकंड इंडेक्स पर जाकर फाइल स्टोर हो जाएगी। लेट से any file Y dot T X T, कोई भी फाइल नेम लगा लो, वो जाकर स्टोर हो गया, वो जाकर स्टोर हो गया। अब सेकंड इंस्ट्रक्शन भी एग्जीक्यूट हो चुकी है, थर्ड इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट कर देते हैं पी वन के लिए। थर्ड इंस्ट्रक्शन क्या बोलती है, increment R I, increment R I. तो आर आई की वैल्यू टू से थ्री हो गई, आर आई की वैल्यू टू से थ्री हुई है, इन वेरिएबल की अभी टू ही है, इन वेरिएबल पर हमने आर आई को वापस स्टोर नहीं किया, इन वेरिएबल की टू ही है, आर आई की वैल्यू थ्री हो गई। अब यहाँ पर प्रोसेस को मैं प्रियम्प्ट कर देता हूँ, अब यहाँ पर मैं प्रोसेस को प्रियम्प्ट कर देता हूँ, पी टू को रन करना शुरू करता हूँ। पी टू हो गई शुरू, फर्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हुई, तो आर टू बोल लेते हैं इस रजिस्टर को, आर टू पर टू, इनकी वैल्यू अभी भी टू ही है, तो आर टू पर टू आकर स्टोर हो गया। ठीक है, स्पूलर डायरेक्टरी में सेकंड इंडेक्स पर फंक्शन कोई फाइल स्टोर करनी है, लेट से अब second instruction Y dot T X T की जगह क्या हो गया, Z dot T X T. क्यों हो गया, पी टू ने किया, पी टू की सेकंड इंस्ट्रक्शन ने ऐसा काम किया कि सेकंड इंडेक्स पर Z dot T X T store हो गया Y dot T X T की जगह, जबकि पी वन ने Y dot T X T store किया था। ठीक है, इंक्रीमेंट आर आई थ्री से फोर हुआ, सॉरी आर आई नहीं आर टू, आर टू करेंगे क्योंकि पी टू के लिए आर टू है रजिस्टर। टू से थ्री हो गया, टू से थ्री हो गया और फिर स्टोर हो गया इन वेरिएबल पर आर टू, इन वेरिएबल पर स्टोर हो गया आर टू।
थर्ड भी एग्जीक्यूट हो गई और फोर्थ भी एग्जीक्यूट हो गई, प्रोसेस कंप्लीट हो गई, इन वेरिएबल पर थ्री स्टोर हो गया, इन वेरिएबल पर थ्री स्टोर हो गया। अब P1 प्रिम्पशन से वेकअप हुई, अब P1 प्रिम्पशन से निकल गई, P1 प्रिम्पशन से निकल गई, तो P1 अपनी लास्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करेगी, कौन सी इंस्ट्रक्शन पर आर आई स्टोर हो जाए। ऑलरेडी थ्री था, ऑलरेडी थ्री हो गया, आर आई की वैल्यू थ्री है, ऑलरेडी थ्री ही है। बट यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आई, यहाँ पर प्रॉब्लम देख सकते हो क्या आई, यहाँ पर प्रॉब्लम ये आई, we just lose the data, we just lose the data. P one ने जो file Y dot T X T store की थी, हम उसको लॉस, लॉस कर गए और Z dot T X T store हो गई। तो इसको बोलते हैं loss of data problem, loss of data problem. तो ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं अगर हम सिंक्रोनाइजेशन प्रॉपरली ना करें, अगर हम सिंक्रोनाइजेशन प्रोसेसेस के बीच में प्रॉपरली ना करें तो ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स अक्कर हो सकती हैं। तो इन्हीं प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन हम अगली नेक्स्ट videos में डिस्कस करेंगे। तो ये थी आपकी Printer Spooler Problem. प्रिंटर क्या काम करता है, फाइल्स को राइट करने की कोशिश करता है, किसके अंदर, स्पूलर डायरेक्टरी के अंदर राइट करने की कोशिश करता है। और ये हमारा सोल्यूशन जो था फेल हो जाता है क्योंकि प्रोसेस अच्छे से सिंक्रोनाइज नहीं है। क्या प्रॉब्लम अराइज हुई, we just lose the data, loss of data नाम की प्रॉब्लम अराइज होती है। Thank you.